ये कार्यक्रम लीगल फील्ड में एक्सीलेंस के लिए अवार्ड देने के लिए उस व्यक्ति के नाम में शुरू किया गया है जो पहला अवार्ड है, जिन्होंने LAW के फील्ड में इतना कंट्रीब्यूशन किया है कि उसके बारे में जो भी कहा जाए कम होगा। हिंदी में विधि के ग्रंथों का लेखन, उनके लिए पुरस्कार प्राप्त करना, अन्य विभिन्न सहकार से लेके संविधान तक सभी विषयों पर अपनी किताबें लिखना और लोगों को इतने वर्षों तक पढ़ाना और पर्टिकुलरली राजस्थान में राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय को प्रारंभ करने में सहयोग करने वाले व्यक्ति के सम्मान में, स्मृति में ये सम्मान का आयोजन करना, इसके लिए मैं सब आयोजकों का धन्यवाद का पात्र हूँ। मुझे यहाँ बुलाया उसके लिए भी उन सब का धन्यवाद। Thank you.
आज भंसाली ट्रस्ट द्वारा ये प्रथम पुरस्कार एक्सेलेंस इन LAW के लिए दिया गया, जिसके लिए मुझे सम्मानित किया गया। मैं इसके लिए भंसाली परिवार का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और मुझे बहुत खुशी है कि मैं पूरे देश भर में से इस अवार्ड के लिए चुना गया for excellence in law. Thank you so much.
क्या विशेष परिस्थितियाँ रही थी उस वजह से आपने विशेषकर अपनी वाइफ को इंडिकेट किया है?
नहीं, मेरे परिवार का पूरा सहयोग है। मेरी वाइफ भी वाइस चांसलर रही है नेशनल LAW यूनिवर्सिटी शिमला में। हमारी दो बेटियां हैं, वो भी पढ़ाने में योग्य हैं, दोनों असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, सन इन LAW है, वो भी पढ़ाते हैं। तो हमारा पूरा परिवार जो है वो सारा एकेडमिक से जुड़ा हुआ है और हमें बड़ी खुशी है कि ये पुरस्कार आज 1 लाख रुपया और साथ में प्लेक और ऑनर मिला है। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, एक युवाओं के लिए संदेश दे दीजिए।
मैंने युवाओं के लिए कहा कि वो अपने जो इंटरेस्ट है उसके लिए वो आगे कोशिश करें, अपने आप को आउट ऑफ the interest किसी प्रेशर में आके काम ना करें। आपको खुश रहना है, एक घड़ी की तरह चलते रहना है, समय आने पे आपको सफलता पक्की मिलेगी।
विधि जगत के इतिहास में एक स्वर्णिम दिन है, क्योंकि विधि के अग्रणीय प्रोफेसर SR Bhansali साहब की स्मृति में हमने, उनके ट्रस्ट ने एक बहुत महत्वपूर्ण अवार्ड को जारी किया और उसका चयन करके और आज जो विजेता हैं प्रोफेसर परमजीत एस जसवाल, जो SRM university के वर्तमान में कुलपति हैं और उससे पूर्व राजीव गांधी यूनिवर्सिटी ऑफ LAW के भी कुलपति रहे, उनका चयन हुआ। उनको आज ये सम्मान दिया गया। इस सम्मान में 1 लाख रुपए की नगद राशि का चेक उनको दिया गया है और उसके साथ उनको सम्मान पत्र, शॉल और प्लेक ऑफ ऑनर से नवाजा गया है। मैं जो कि इस कार्यक्रम का संयोजक रहा, प्रोफेसर MK Bhandari, ये मेरा सौभाग्य है कि मैं प्रोफेसर साहब का शिष्य हूँ और उन्हीं के निर्देशन में मैंने अध्ययन अध्यापन सब कुछ किया। और मैं professor SR Bhansali charitable and educational trust, जिनके की doctor Anil Bhansali managing trustee हैं और अन्य परिवार के सदस्य ट्रस्टी गण हैं, उनका आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने मुझे इस कार्य के लिए जिम्मेदारी दी और हमें इस बात की प्रसन्नता है कि हम इस कार्यक्रम को सफलतापूर्वक संचालन कर सके और आज ये अवार्ड दिया गया और आप सब लोग आए, सम्मिलित हुए और आपने इसको जनता तक पहुंचाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। मैं आप सभी पत्रकार बंधुओं का, प्रेस का बहुत बहुत आभार और धन्यवाद व्यक्त करता हूँ।
डॉक्टर अनिल भंसाली हूँ, प्रोफेसर SR Bhansali का एल्डर सन हूँ। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि हमने ये पुरस्कार क्यों और कब शुरू किया था। सन 2002 की बात है, जब मैं डॉक्टर मैत्रेया जो जोधपुर में नेशनल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर थे उनके साथ बैठा था और उस समय ऑस्ट्रेलिया के भी दो वाइस चांसलर्स आए हुए थे और मेरे पूज्य पिताजी भी साथ बैठे थे। तब हम ऐसे डिस्कस कर रहे थे कि जैसे मेडिसिन में BC Roy award है, केमिस्ट्री में शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार है राष्ट्रीय स्तर पर, इस तरह से LAW में कोई अवार्ड नहीं है। तब हमने कुछ विचार करके एक अवार्ड एक हमारे पिताजी के नाम से मैंने घोषित किया था कि professor SR Bhansali law excellence law का एक अवार्ड घोषित किया जाए। तब उस समय घोषणा हुई, परंतु उसके बाद मैत्रेया साहब का वहाँ से रिटायरमेंट हो गया और किन्हीं कारणों से वो नहीं हो सका। उसके बाद जब पिताजी का निधन हुआ तो उसके बाद हमने लास्ट ईयर इस प्रकार का वापस इसको रिनोवेट करके इस पुरस्कार का शुरुआत की। तो हमें ये अनुभव हो रहा है कि ये इस पुरस्कार का लेवल भी शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार या BC Roy award पुरस्कार तक धीरे धीरे जाए और देश की विधि संकाय के जो लोग हैं इस अवार्ड की महत्वता को समझे और ये आप लोगों जिस तरह से आगे बढ़ाएंगे, जो प्रेस के लोग इसको बढ़ाएंगे, उस तरह से लोगों को मालूम चलेगा। और हमें खुशी है कि आज इतने वाइस चांसलर्स और इतने विद्वान गुरुजन सब आए और इस अवार्ड को प्रोफेसर जसवाल साहब को नवाजा गया। Thank you.
Sir, आज के कार्यक्रम के बारे में।
आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण कार्यक्रम अवार्ड सेरेमनी का रहा। LAW ऑफ एक्सीलेंस में एक बहुत ही इलस्ट्रियस प्रोफेसर हमारे रहे SR Bhansali साहब, उनकी यादगार में एक ट्रस्ट जो बनाई भंसाली फैमिली ने, उन्होंने प्रोफेसर जायसवाल जो कि यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर वाइस चांसलर हैं उनको सेलेक्ट किया अमंग्स 58। बहुत अच्छी शुरुआत है LAW के फील्ड में और LAW के फील्ड में कंट्रीब्यूशन को रिकॉग्नाइज करने के लिए।
सर, महिलाओं को हिदायत दी आपने विशेष।
बहुत अहम प्रोग्राम प्रोफेसर SR Bhansali साहब परिवार द्वारा, उनके ट्रस्ट द्वारा LAW के फील्ड में LAW ऑफ एक्सीलेंस रिकग्नाइज करने के लिए प्रोफेसर जायसवाल जो कि वाइस चांसलर हैं LAW यूनिवर्सिटी के, उनको सेलेक्ट किया है अमंग्स 58 पर्सन्स। एंड उसमें मैंने ये ज़रूर कहा कि जो किताबें लिखते हैं प्रोफेसर, उसमें इंटरप्रिटेशन ऑफ LAW में क्रिटिकल एनालिसिस किया जाए जिससे कि लिटिगेशन कम हो। आशा करता हूँ ये जो कारवां आज चालू हुआ है वो उत्तरोत्तर बहुत अच्छा और सफल रहेगा। Thank you.